हेलो गाइज, मैं SUNIL Pareek tseriesclasses में आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। तो अपना जो पॉइंट चल रहा है वो है basic electronics, और उसके अंदर जो अपन बात कर रहे हैं वो कर रहे हैं diode के बारे में, ठीक है। और उस diode के अंदर यानी कि diode बहुत प्रकार के होते हैं, उनके जो diode के जो प्रकार हैं उन प्रकारों के बारे में अपन बात कर रहे थे। और कुछ प्रकार जैसे अपने पास फोटो diode हो गया, एलईडी हो गया, इसके अलावा जीनर diode हो गया, उनके बारे में अपन पिछले वाले वीडियो के अंदर चर्चाएं कर चुके हैं। और इस वीडियो में जो बात करेंगे बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट diode है Schottky diode, ठीक है। Schottky diode के बारे में इस वीडियो में अपन बातें करने वाले हैं। तो आप इस वीडियो शुरुआत से लेकर अंत तक देखना, और वीडियो आपको फिर अच्छा लगता है तो वीडियो लाइक करना, शेयर करना और साथ ही हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना। चलते हैं अपने तो देखिए Schottky diode, ठीक है। जैसे अपने पास जीनर diode होता है और अपने पास फोटो diode होता है, इसके अलावा अपने पास जो सामान्य पीएन जंक्शन diode होता है, उसी प्रकार ये भी एक प्रकार का क्या है diode, परंतु ये एसी को डीसी में परिवर्तित नहीं करता, ठीक है। ये कहाँ पे प्रयोग किया जाता है और क्यों किया जाता है उसके बारे में अपने इस वीडियो में बात करेंगे। और साथ ही ये बात करेंगे कि ये जो Schottky diode है उसकी कैरेक्टरिस्टिक्स क्या होती हैं और ये किस प्रकार कार्य करता है उसके बारे में। तो देखिए सबसे पहले मैं यहाँ पे बना लेता हूँ इसका सिंबल, क्योंकि कई बार क्या होता है सबसे पहले सिंबल ही पूछ लेते हैं। सबसे पहले क्या पूछते हैं, सिंबल। तो यहाँ पे इस प्रकार इसका क्या होता है सिंबल। सामान्य जो पीएन जंक्शन diode, diode होता है उसी प्रकार इसका सिंबल होता है, परंतु यहाँ पे इसकी क्या होती है एस की आकृति होती है इस प्रकार, और जीनर diode के इस प्रकार जेड की आकृति होती है, ठीक है। इनके आधार पे इसको अपन याद रख सकते हैं। ये हो गया एनोड और कैथोड सिरा। और अपने पास जो सामान्य पीएन जंक्शन diode होता है वो किससे बनता है, जैसे सिलिकॉन हो गया, जर्मेनियम हो गया, इनसे बनता है, परंतु ये उनसे नहीं बनता। इसमें एक तो दिया जाता है अपने पास एन पदार्थ और एक दिया जाता है मेटल। मेटल, मेटल बोले तो धातु, धातु कौन सी, एल्यूमिनियम अथवा एल्यूमिनियम अथवा अपने पास प्लेटिनम। ये दो धातुएं होती हैं जिनको अपन यहाँ पे, जहाँ पे अपन पीएन जंक्शन diode के अंदर पी पदार्थ यूज करते थे वहां पे कौन सी धातु का यूज किया जाएगा, एल्यूमिनियम अथवा प्लेटिनम धातु का यूज अपन यहाँ पे करेंगे। और एन की जगह तो एन ही लेंगे अपन। एन किस प्रकार बनता है उसके बारे में अपन पिछले वाले वीडियो में बात कर चुके हैं। अगर आपने हमारे पिछले वाले वीडियो नहीं देखे हैं तो आप हमारे प्ले लिस्ट में जाके पिछले वाले वीडियो देख सकते हैं। वो एन पदार्थ और साथ में पी की जगह अपन ई की जगह अपन किसको एक्सचेंज कर देंगे, मेटल को, यानी कि एल्यूमिनियम लगा देंगे वहां पर। तो मैं diode बना लेता हूँ, ये सिंपल हो गया diode अपने पास, ये हो गया diode. यहाँ पे तो हो गया मेरे पास मेटल, ठीक है, यहाँ पे हो गया एन टाइप का सेमीकंडक्टर, जिसके बारे में अपन पिछले वाले वीडियो में देख चुके हैं। ये हो गया मेरे पास Schottky diode, ये हो गया मेरे पास कैथोड वाला सिरा, ये हो गया मेरे पास एनोड वाला सिरा। ठीक है, ऐसे अपन ने वहां पे पढ़ा था पी एन जंक्शन diode के अंदर। ये बीच में जो है अपने पास ये डिफ्लेक्शन लेयर, और सामान्य जो पी एन जंक्शन diode होता है उसके अंदर ये जो डिफ्लेक्शन लेयर होती है ये बहुत ज़्यादा बड़ी होती है, इसके अंदर बहुत ज़्यादा छोटी होती है। क्यों होती है अपन देखिए, इसका रीज़न देखो आप। ये मेरे पास कोई बैटरी, इसको मैंने इस प्रकार जोड़ दिया, ठीक है। जब इस प्रकार इसको जोड़ूंगा तो यहाँ पे जो मेटल है, मेटल पहले से क्या होती है, चालक होती है। क्या होती है, चालक। अब चालक के अंदर तो आपको पता भी होगा कि इलेक्ट्रॉन होते हैं, क्या होते हैं, इलेक्ट्रॉन। और जो एन टाइप है उसके पास भी क्या होते हैं, इलेक्ट्रॉन। परंतु पी टाइप जो पदार्थ था मेरे पास उसके अंदर क्या थे, होल थे। परंतु यहाँ पे होल ना होके दोनों के पास क्या है, इलेक्ट्रॉन। दोनों के पास इलेक्ट्रॉन है, तो यहाँ पे जो करंट बहेगी किसके माध्यम से बहेगी, इलेक्ट्रॉनों के माध्यम से। तो ये क्या है कि यूनिपोलर डिवाइस है, यूनिपोलर यानी कि एक ही बैरियर की जो एक ही प्रकार के कैरियर होते हैं उनके माध्यम से क्या बहती है, यहाँ पे करंट बहती है। तो ये कौन सी हो गई, यूनिपोलर डिवाइस। और अपने पास जो सामान्य पी एन जंक्शन diode होता है वो क्या होता है, बायोपोलर। क्यों होता है कि वहाँ पे जो करंट बहती है वो होल के माध्यम से, और जो अपने पास इलेक्ट्रॉन होता है इन दोनों के माध्यम से बहती है वहाँ पर, यानी कि दोनों कैरियर के माध्यम से वहाँ पे करंट बहती है। परंतु इस diode के अंदर सिर्फ और सिर्फ किसके माध्यम से करंट बहती है, इलेक्ट्रॉनों के माध्यम से। इसीलिए इस डिवाइस को क्या बोला जाता है, यूनिपोलर डिवाइस। ठीक है, और ये इसके अंदर स्पेशल क्या है, इसमें मेटल का यूज किया जाता है जो अपने पास पी पदार्थ होता है उसकी जगह। ठीक है, ये तो हो गई इसकी सामान्य कंस्ट्रक्शन यानी बनावट। अब इसकी जो बात करते हैं अपन करते हैं इसको और क्या बोल सकते हैं सकते हैं अगर इसके बारे में अपन बात करें तो यहाँ पे अपने पास जो पी एन diode होता है इस प्रकार का, देखिए ये हो गया मेरे पास पी टाइप का पदार्थ, ये हो गया एन टाइप का पदार्थ। यहाँ पे डिफ्लेक्शन लेयर क्या होती है, बड़ी होती है और इसको तोड़ने के लिए ज़्यादा वोल्टेज चाहिए। परंतु यहाँ पे दोनों क्या, ये तो चालक हो गया मेरे पास इलेक्ट्रॉन, इसके पास भी इलेक्ट्रॉन है, ये मेरे पास एन टाइप का पदार्थ है, इसके पास भी क्या है इलेक्ट्रॉन। तो ये बहुत ही कम, यानी कि यहाँ पे जो डिफ्लेक्शन लेयर बनेगी बहुत छोटी बनेगी, यानी कि नए के बराबर। तो इसको तोड़ने के लिए ज़्यादा वोल्टेज नहीं चाहिए, यानी कि ये जल्दी से चालू हो सकता है। ये इसको चालू करने में बहुत ज़्यादा टाइम लगेगा, यानी कि इसका जो स्विचिंग टाइम होता है, स्विचिंग टाइम वो बहुत ही ज़्यादा होता है। इसका स्विचिंग टाइम क्या होता है, बहुत ही कम। अब क्यों होता है पता लग गया, क्योंकि यहाँ पे जो डिफ्लेक्शन लेयर है बहुत ही छोटी है, तो इसको तोड़ने के लिए जो अपने पास वोल्टेज दी जाती है बहुत ही कम लगती है, ज़्यादा लगती नहीं है, जल्दी से टूट जाती है, ये जल्दी से स्टार्ट हो जाता है, जल्दी से क्या हो जाता है बंद। तो बहुत आसान है। तो इसलिए इसका जो स्विचिंग टाइम होता है वो क्या होता है, कम। कि यहाँ ये बात आप याद रखें कि कौन से diode का स्विचिंग टाइम कम होता है, तो आपके Schottky diode का स्विचिंग टाइम बहुत ही कम होता है। अब क्यों होता है पता लग गया, क्यों यहाँ पे मेटल होने, मेटल है यहाँ पे एन टाइप का सेमी कंडक्टर है, इसकी वजह से। ठीक है, और अब इसकी अगर बात करें अपन, जहाँ पे अपने को यहाँ पे स्विचिंग टाइम कम लग रहा है, इसकी वजह से इसका प्रयोग वहाँ पर किया जाएगा जहाँ पे स्विचिंग टाइम अपने को जल्दी चाहिए। जैसे मान लीजिए अपने जल्दी से चालू करना है, जल्दी से बंद करना है, कोई काम बहुत जल्दी करना है, तो वहाँ पे इस प्रकार के diode का उपयोग किया जाएगा। जैसे रेडियो फ्रिक्वेंसी प्रकार के, जैसे आर एफ यानी रेडियो फ्रिक्वेंसी वाले होते हैं, वहाँ पर इस प्रकार के diode का उपयोग किया जाता है। इसके अलावा जो अपने पास गेट आते हैं, क्या आते हैं, गेट, ठीक है, गेट आते हैं, गेट जैसे नोर गेट हो गई, एंड गेट हो गई, इस प्रकार जो गेट होते हैं वहाँ पर इस प्रकार के diode का उपयोग किया जाता है। अब गेट क्या होते हैं, आपने गेट पढ़े भी नहीं होंगे, अगर पढ़े हैं तो अपन आगे गेटों के बारे में बात करें तब बता दूँ गेट क्या होते हैं। पर यहाँ पे इतना एग्जाम्पल याद रख लो कि जहाँ पे गेट यूज होते हैं वहाँ पे Schottky diode का उपयोग किया जाएगा, ठीक है। और अब देखो, अब देखो ये जो अपने पास बैरियर पोटेंशियल, सॉरी, ये जो अपने पास डिफ्लेक्शन लेयर होती है, इसको तोड़ने के लिए कितनी वोल्टेज चाहिए। सामान्य diode होता है उसको पॉइंट तीन से लेकर पॉइंट छः वोल्टेज चाहिए। आपको पता है कि अपने पास जो सिलिकॉन होता है उसको पॉइंट छः चाहिए, जर्मेनियम वाले के लिए पॉइंट तीन चाहिए, इसके लिए बहुत कम चाहिए, जीरो पॉइंट पंद्रह से लेके जीरो पॉइंट तीन वोल्टेज तक। यानी कि अपने पास जो सामान्य diode होता है पीएन जंक्शन, उसके लिए तो पॉइंट तीन से पॉइंट छः वोल्टेज चाहिए, इसके बारे में आपको बता भी चुका हूँ। परंतु इस diode में इतनी नहीं चाहिए, इसमें बहुत ही कम वोल्टेज चाहिए, क्योंकि यहाँ पे पहले से क्या है, ये डिफ्लेक्शन लेयर बहुत ही पतली है, इसको तोड़ने के लिए पॉइंट पंद्रह वोल्टेज से लेकर पॉइंट तीन वोल्टेज अधिकतम चाहिए। यहाँ पर ये इसकी डिफ्लेक्शन लेयर क्या हो जाएगी आपके पास, टूट जाएगी बहुत आसानी से। तो इसको टाइम भी ज़्यादा नहीं लगेगा, ऑन ऑफ करने में आसान है ये। और इसके अंदर मेटल का यूज़ किया जाता है, तो इसकी जो चालकता होगी, यानी कि इसके अंदर धारा प्रवाहित होगी, वो अच्छे से प्रवाहित हो जाएगी। तो इसलिए इसको, इसका उपयोग उनकी अपेक्षा ऐसी जगह पर किया जाता है जहाँ पे स्विचिंग टाइम क्या लगे, कम लगे। और अब इसके बारे में ये बात करते हैं, इसको बोलते क्या हैं। ये एक तो हो गया अपने पास शॉटकी, ठीक है, और इसके अलावा इसको बोला जाता है Schottky बैरियर, Schottky बैरियर, इसका अन्य नाम है Schottky barrier, hot carrier diode, ये इसका अन्य नाम है। कई बार क्या होता है, अन्य नाम भी पूछ लेते हैं भाई Schottky diode को और क्या कहते हैं, तो शॉटकी बैरियर कहते हैं, हॉट कैरियर बैरियर कहते हैं। इसके अलावा मेजोरिटी कैरियर diode, इसके अलावा हॉट इलेक्ट्रॉन diode, इसके अलावा सरफेस बैरियर, यानी कि इसके अन्य नाम क्या क्या हो सकते हैं। इसको अन्य नाम से Schottky बैरियर के नाम से भी इस diode को जाना जाता है, हॉट कैरियर diode के नाम से, मेजोरिटी कैरियर के नाम से, हॉट इलेक्ट्रॉन diode के नाम से और सरफेस बैरियर के नाम से भी जाना जाता है। और इसका एक अन्य नाम क्या है, Schottky diode. तो इनके अंदर से जो इंपॉर्टेंट नाम है वो कौन सा है, एक तो शॉटकी के नाम से ज़्यादा सबसे ज़्यादा पूछा जाता है, कई बार कई बार पूछा जाता है हॉट कैरियर diode के बारे में भी पूछा जाता है। तो दोनों चीज़ एक ही है, नाम आ जाए तो आपको यही समझना है कि ये कौन सा diode है, Schottky diode है, ठीक है। और इसके अलावा अगर अपन बात करें तो एक चीज़ और बता देता हूँ कि अपने पास क्या होता है, सामान्य जो diode होते हैं उनका जो प्रतिरोध होता है वो ज़्यादा होता है, ठीक है। प्रतिरोध क्या होता है, ज़्यादा, तो वो वोल्टेज ड्रॉप भी वहाँ पे क्या करते हैं, ज़्यादा करते हैं, ठीक है। वोल्टेज ड्रॉप ज़्यादा करेंगे तो अपना नुकसान भी क्या होगा, ज़्यादा होगा भाई, अपने विद्युत की जो खपत हो रही है वो भी ज़्यादा होगी। तो यहाँ पे मेटल यूज करने की वजह से, यानी चालक धातु है ये, चालक यूज करने की वजह से यहाँ पे जो वोल्टेज ड्रॉप है उसका मान क्या होता है, बहुत ही कम होता है, ठीक है। अन्य diode की अपेक्षा, एक सामान्य पीएन जंक्शन diode की अपेक्षा यहाँ पे फॉरवर्ड फॉरवर्ड वोल्टेज ड्रॉप बहुत कम होती है, समझ गए होंगे। तो ये था अपना एक Schottky diode. तो मैं आशा करता हूँ ये वीडियो आपको समझ में आ गया होगा, क्योंकि मैंने जो Schottky diode समझा है यहाँ पे, तो मेरे हिसाब से लगभग चीज़ें आपके क्लियर हो चुकी होंगी। तो मैं आशा करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आया होगा, और वीडियो आपको पसंद आया तो इस वीडियो लाइक करना, शेयर करना और साथ ही हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना। तो मिलते हैं अपन नेक्स्ट वीडियो में कुछ नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।